And welcome to the channel Jai Ho Study. My name is Priyanshu Dubey. आज का टॉपिक है सिक्किम। सबसे पहले जानेंगे चर्चा में क्यों, फिर देखेंगे 1890 की अंग्रेज और चाइना के बीच की संधि को, साथ में देखेंगे हम लोग भारत में सिक्किम के विलय को और जानेंगे 35वें और 36वें संविधान संशोधन के बारे में। इसके साथ ही हम लोग देखेंगे सिक्किम की भौगोलिक स्थिति और जानेंगे सिक्किम में रहने वाले जातीय समूह के बारे में, कौन-कौन सी जातियाँ या जातीय समूह रहते हैं। इसके साथ जानेंगे हम लोग एक सिक्किम का फोक डांस भी देख लेंगे जो कभी-कभी एग्जाम में पहुँच जाता आ जाता है। चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए टेलीग्राम कार्यक्रम हमारे चलाए जा रहे हैं, जो कि जिसके अंतर्गत आपको दिखाई दे रहा होगा। इन टेलीग्राम कार्यक्रम के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी लेने के लिए इन इन कार्यक्रम के द्वारा आपको पीडीएफ, नोट्स, वीडियो, टेस्ट आदि प्रोवाइड कराए जा रहे हैं। आपको राइट कॉर्नर पे एक नंबर ब्लिंक कर एक नंबर दिखाई दे रहा होगा, इस नंबर पे जाकर आप इन कार्यक्रम के बारे में जानकारी हासिल कर सकते हैं। देखिए शनिवार को क्या हुआ, चर्चा करते हैं अब। शनिवार को नाकुला सेक्टर जो कि सिक्किम में है, जो कि उत्तरी सिक्किम, ध्यान दीजिएगा उत्तरी सिक्किम में है, इस नाकुला सेक्टर में चाइना और भारत की सेना आमने सामने आ गई, कुछ सैनिक सामने आ गए, आमने सामने आ गए, इनके बीच झड़प हो गई, लगभग डेढ़ सौ सैनिकों के बीच झड़प हुई है और इस झड़प में कुछ सैनिक घायल भी हुए हैं भारत की तरफ से और चाइना की तरफ से भी। चाइना के सैनिक कुछ ज़्यादा ही मार खा गए हैं। तो ये जो झड़प हुई है नाकुला सेक्टर में, ये इसका कारण है पेट्रोलिंग। पेट्रोलिंग में क्या होता है कि जनरली ऐसा माना जाता है कि गर्मी के सीज़न के दौरान जब बर्फ़ पिघल जाती है तो क्योंकि डिमार्केशन नहीं है, बॉर्डर का डिमार्केशन नहीं हो रखा, सीमा निर्धारित नहीं है, तो कुछ क्षेत्र को लेकर गर्मा गर्मी हो जाती है, ये नॉर्मल है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है और लोकल लेवल पे इस मामले को सुलझा लिया गया है। तो ये हम सिक्किम के चर्चा में क्यों, ध्यान दीजिएगा, ये नाकुला सेक्टर उत्तरी सिक्किम में है। क्वेश्चन पूछ सकता है आपसे कि बताइए अभी हाल में ही नाकुला सेक्टर में भारत और चाइना के सिपाही आमने सामने आ गए, ये नाकुला सेक्टर किस राज्य में है? तो ध्यान दीजिएगा सिक्किम में है। बहुत स्पेसिफिक पूछेगा तो पूछ लेगा, बताइए नाकुला सेक्टर सिक्किम में किस जगह पर है, लिख देगा ए ऑप्शन उत्तरी सिक्किम, दक्षिणी सिक्किम, पूर्वी सिक्किम, पश्चिमी सिक्किम। तो ये नाकुला सेक्टर जो है ये उत्तरी सिक्किम में है। इसके साथ ये भी ध्यान दीजिए, ये नाकुला सेक्टर है, नाथुला दर्रा नहीं है, नाथुला पास ईस्ट सिक्किम में है, ठीक है। देखिए भौगोलिक स्थिति देख लेते हैं, मैंने बताया उत्तरी सिक्किम में है नाकुला सेक्टर, पूर्वी सिक्किम में है नाथुला दर्रा, तो ये ध्यान दीजिएगा उत्तरी सिक्किम, पूर्वी सिक्किम, पश्चिमी सिक्किम। सीमा भौगोलिक स्थिति देख लीजिए इसकी, क्या आपको दिखाई दे रहा होगा नॉर्थ ईस्ट में तिब्बत से ये सीमा टच हो रही है, इसके साथ ही साउथ ईस्ट में भूटान से, साउथ में पश्चिम बंगाल से और वेस्ट में नेपाल से इसकी सीमा बॉर्डर टच कर रहा है। हो सकता है क्वेश्चन पूछ ले कि इनमें से किसके साथ सिक्किम बॉर्डर शेयर नहीं करता, तो इन सबको अगर आपने देख रखा है तो आप आराम से इसको टिक कर लेंगे, ठीक है। साथ में आपको गैंगटोक दिख रहा होगा, ये पूर्वी सिक्किम में इसकी कैपिटल है गैंगटोक, ठीक है, तो इसके बारे में भी बात करेंगे।
देखिए, मैंने ये भौगोलिक स्थिति आपको बता दी है, डायग्राम के थ्रू आपको दिखा दिया है। आगे चलते हैं। देखिए, यहाँ पर जो मूल निवासी हैं उन वो लेपचा समूह है, यहाँ पर जातीय समूह। तो लेपचा कभी कभी पूछता है क्वेश्चन में, लेपचा जातीय समूह किस राज्य से संबंधित है? तो सिक्किम से है। यहाँ पर तिब्बत के खाम जिले से आए हुए भूटिया भी, ये दूसरा जातीय समूह यहाँ पर भूटिया है, ये भी ध्यान रखिएगा। तीसरा जातीय समूह जो सबसे बड़ा यहाँ पर नेपाली, नेपाल का है, नेपाली कहलाते हैं जातीय समूह के रूप में ये। इसके साथ ही यहाँ पर दो धर्म बहुत मेनली प्रोमिनेंट हैं। कौन से दो धर्म हैं? पहला है हिंदू धर्म और दूसरा है बौद्ध धर्म। ये बौद्ध धर्म में भी वज्रयान शाखा के लोग हैं, तो ध्यान दीजिएगा हिंदू धर्म के साथ बौद्ध धर्म है और इसके साथ ही ईसाई भी हैं यहाँ पर एग्जिस्ट करते हैं। ये ईसाई लेपचाई हैं, ये कन्वर्ट हो गए हैं ईसाई धर्म में। इसके साथ यहाँ पर मुस्लिम धर्म भी बहुत कम है, लेकिन संख्या में कम है, लेकिन मुस्लिम धर्म भी है यहाँ पर, ठीक है। चलते हैं आगे, थोड़ा इतिहास पे पहुँचते हैं। सत्रहवीं सदी में लेपचाओं के यहाँ हमले और सत्ता हासिल करने से पहले इस राज्य में मोन, नाओग और चांग का शासन था, ठीक है। उस समय में सिक्किम में राजशाही थी और यहाँ का सबसे प्रमुख साम्राज्य चोग्याल था, जो निर्विवाद रूप से यहाँ के शासक थे, ठीक। लेकिन जब ब्रिटिश भारत में आए तब सिक्किम के राजवंश से उनका सिक्किम के लिए खतरा बनते जा रहे नेपालियों और भूटानियों के विरुद्ध मिलकर खड़े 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 मिलकर लड़ने का गठबंधन हुआ। गठबंधन हुआ तो फाइनली ऐसा बोला गया कि जब बहुत सारे युद्ध और ट्रीटी होने के बाद 1890 में, 1890 में आंग्ल, अंग्रेज और चाइना के बीच में एक कन्वेंशन पर साइन किया गया। ध्यान दीजिएगा, अंग्रेज और चाइना के बीच में एक कन्वेंशन पर साइन किया गया। इस कन्वेंशन के द्वारा सिक्किम के ऊपर अंग्रेजों ने पूर्ण रूप से कब्जा कर लिया। लेकिन ये इंटरेस्टिंग चीज़ है कि अंग्रेज और चाइना के बीच में कन्वेंशन साइन तो हुआ, लेकिन इस कन्वेंशन में ना ही तो सिक्किम को और ना ही तिब्बत को पार्टी बनाया गया। इस कन्वेंशन के द्वारा सिक्किम को प्रोटेक्ट प्रोटेक्टोरेट स्टेट का दर्जा दे दिया गया। ये प्रोटेक्टोरेट स्टेट क्या होता है? प्रोटेक्टोरेट का मतलब होता है प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराना। तो ब्रिटिश ने सिक्किम को सुरक्षा दी, प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराया। बदले में क्या लिया? कुछ भाग पर कर लगाने का अधिकार बदले में सिक्किम, मतलब बदले में अंग्रेजों को मिल गया। अब देखिए, जब इसका मतलब एक चीज़ समझ में आ रही है हमको कि ब्रिटिशर्स ने 1890 की कन्वेंशन के द्वारा सिक्किम को प्रोटेक्टोरेट स्टेट पहले ही बना दिया है। तो भारत जब आज़ाद होगा तो कई सारे प्रिंसली स्टेट, कई सारे प्रिंसली जो राज्य हैं, वो कई सारे princely state instrument of accession पर साइन करते हुए फाइनली भारत में मर्ज हो जाएंगे पूर्ण रूप से। लेकिन सिक्किम मर्ज नहीं होगा ये कहते हुए कि हमारा तो अंग्रेजों के साथ प्रोटेक्टोरेट स्टेट हमको दर्जा दिया जा चुका है, हमारे इंटरनल अफेयर्स की हमारी ऑटोनॉमी है, इंटरनल अफेयर्स पे हमारा कोई भी इंटरफेरेंस कोई भी देश नहीं कर सकता, इसको भारत कायम रखेगा। और भारत भी जब उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद होगा तो यहाँ यहाँ का जो शासक, जो चोग्याल शासक शासन है, उसके साथ एक संधि साइन करेगा और फाइनली 1950 में इंडिया भी इसको प्रोटेक्टोरेट स्टेट के रूप में स्वीकार कर लेगा।
और साथ में क्या रखेगा, इस प्रोटेक्टोरेट स्टेट के रूप में स्वीकार करते हुए भारत उसके रक्षा, डिफेंस को, कम्युनिकेशन को और फॉरेन अफेयर्स, जो फॉरेन जो विदेशी मामले हैं उन पर अधिकार रखेगा। बाकी इनके इंटरनल अफेयर्स पर कोई भी इंटरफेरेंस नहीं करेगा। ठीक है, तो जिस प्रकार अंग्रेजों ने अपना एक आ, मतलब गैंगटोक में इन्होंने एक, जिस प्रकार से अंग्रेजों ने अपना पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेटिव अपॉइंट किया हुआ था, उसी प्रकार भारत भी अपना एक इंडियन पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेटिव गैंगटोक में अपॉइंट कर देगा। ठीक है, तो जैसे ब्रिटिश ने किया वैसे भारत ने भी किया। लेकिन उन्नीस सौ बासठ में जब चीन का युद्ध हुआ भारत के साथ, तो भारत को एक बात समझ में आ गई कि अगर चीन चुम्बी वैली के पास, मतलब अगर चीन सिलीगुड़ी नेक के पास तक पहुँच जाता है और वहाँ पर अगर चीन कब्जा कर लेता है, तो चुम्बी वैली के जस्ट पास में ही सिक्किम भी है, सटा हुआ ही है। तो डोकलाम विवाद जब हुआ तो चुम्बी वैली बहुत फेमस हो गई थी। तो अगर सिलीगुड़ी नेक पर चीन का कब्जा होता है तो सिक्किम भी कब्जे में आ जाएगा, भारत के लिए बहुत बड़ी दिक्कत होने वाली है। तो उन्नीस सौ बासठ के युद्ध के बाद भारत को ऐसा लगा कि सिक्किम को पूर्ण रूप से भारत में मिला लेना चाहिए। तो ऐसा कहते हैं कि सिक्किम के इंटरनल अफेयर्स में डायरेक्टली इंटरफेरेंस नहीं की भारत ने, लेकिन रॉ और आईबी के द्वारा इंटरफेरेंस हो रही है इनडायरेक्टली, और फाइनली वहाँ के अंदर, वहाँ के अंदर जो माहौल है वो बिगड़ते हुए, मतलब सिक्किम के अंदर का माहौल बिगड़ना शुरू हो गया। इसी क्रम में देखा गया कि आगे चलते हुए उन्नीस में ताशी नामग्याल जो कि राजा हैं उनकी मृत्यु हो गई और उनके बेटे जिनका नाम है पॉल्डेन थोंडुप नामग्याल, ये पॉल्डेन थोंडुप नामग्याल सत्ता पर बैठेंगे, उत्तराधिकारी बनेंगे इनके ताशी नामग्याल के। लेकिन 1970 की शुरुआत में मैंने बोला ना आईबी और रॉ बहुत एक्टिव हो चुकी है, ये इंटरनल अफेयर्स में इनडायरेक्टली बहुत ज़्यादा इंटरफेरेंस कर रहे हैं। तो 1970 के आसपास आते आते सिक्किम की जनता अपने राजा के साथ नहीं जाना चाहती, लोकतांत्रिक चीज़ों का बहाल चाहती है कि जब सब कुछ हो लोकतंत्र के लोकतंत्र के अनुसार हो, सिक्किम का भी संविधान बने। तो ऐसी बातें वहाँ पर होना शुरुआत हो, शुरू हो जाएंगी। तो पी एन धर जो कि इंदिरा गांधी के सेक्रेटरी रह चुके थे, इन्होंने अपनी किताब the emergency and Indian democracy में लिखा है सिक्किम के बारे में भी। क्या लिखा है अभी थोड़ी देर में चर्चा करते हैं। देखिए 8 मार्च 1973 को, इसी इसी क्रम में हम आगे जा रहे हैं। अच्छा एक चीज़ और याद रखिएगा कि ये जो पॉल्डेन थोंडुप नामग्याल हैं, उन्नीस में जब ये सत्ता पर काबिज होंगे तो ये इनकी शादी ऑलरेडी हो चुकी है, लेकिन ये अमेरिका की एक महिला जिनका नाम है जिनका नाम है होप कुक, जो कि इन राजा से सत्रह साल छोटी हैं, उनके साथ शादी कर लेंगे। तो ये भी कहा जाता है कि ये होप कुक सीआईए की एजेंट थी। ये कहा जाता है क्योंकि ऐसा कहलवाया गया है आईबी और रॉ के द्वारा, ऐसा कहते हैं कि ये जो रूमर फैलाया गया था ये आईबी और रॉ के द्वारा ही फैलाया गया था। तो ये जो होप कुक हैं जो कि सीआईए के एजेंट कही गई हैं, तो ऐसा बोलते हैं कि होप कुक ही राज करती थी, ये जो पोंडुप थोंडुप नामग्याल हैं ये राज नहीं करते थे, रानी ही राज कर रही थी जनरली। तो 8 मार्च 1973 को जब भारत को ये रियलाइज़ हो गया उन्नीस सौ बासठ के बाद कि शामिल करना बहुत ज़रूरी है सिक्किम को भारत में, तो वहाँ पर जिस तरीके की कंडीशन बनी, फाइनली आठ मई आठ मई उन्नीस सौ तिहत्तर को एक एग्रीमेंट पर साइन किया गया। किनके बीच में साइन किया गया? तो ये चोग्याल गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और जो वहाँ के पॉलिटिकल पार्टीज़ के लीडर हैं उनके बीच साइन किया गया, क्योंकि कंडीशन सिक्किम में बहुत ज़्यादा बिगड़ चुकी है। इसी एग्रीमेंट में ये सिक्किम के जो पॉलिटिकल पार्टीज़ के लीडर हैं उन्होंने रिक्वेस्ट किया भारत से कि यहाँ के लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए एक, मतलब लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करना है तो यहाँ पर एक head of the administration in Sikkim, Sikkim में एक हेड ऑफ द एडमिनिस्ट्रेशन को बैठा देना चाहिए, अपॉइंटमेंट हो जाना चाहिए। तो भारत की तरफ से वहाँ पर एक head of the administration appoint कर दिया गया। इस हेड ऑफ द एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा सिक्किम के लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करे जाने की बात की गई। लेकिन इसी क्रम में 8 मई 1973 के बाद सिक्किम के अंदर की कंडीशंस और ज़्यादा बिगड़ती चली गई। फाइनली 6 अप्रैल 1975 की सुबह सिक्किम के चोग्याल को अपने राजमहल के गेट के बाहर भारतीय सैनिकों के ट्रकों की आवाज़ सुनाई दी और इसी क्रम में जब वो भागकर अपनी खिड़की पर पहुंचे उन्होंने देखा तो उन्हें दिख रहा है कि लगभग भारत के 5000 सैनिकों ने उस पूरे महल को घेर लिया है। वहाँ के 243 गार्ड जो लोकल लेवल पर जो लगे हुए थे राजमहल के अंदर, उनके साथ मुश्किल से 30 मिनट की, मुश्किल से 30 मिनट का फायरिंग हुआ होगा। उसके बाद भारत के सैनिकों ने पूरा का पूरा चोग्याल शासक को पूरा का पूरा अंडरग्राउंड कर दिया है, महल के अंदर ही बंद कर दिया है। उसी क्रम में 8 मई का मैंने आपको बताया कि समझौता 1973 में हो चुका है। राजा जो चोग्याल हैं ये मानने को तैयार नहीं है। जो का, जो चोग्याल क्यों नहीं मानने को तैयार हैं, क्योंकि इनको लगता है कि सिक्किम इंडिपेंडेंट है, सिक्किम का भारत में विलय, इनको दिख रहा है कि भारत में विलय होने की संभावनाएं हैं, तो ये भारत के इंटरफेरेंस को स्वीकार नहीं करना चाहते हैं। उसी क्रम में ये 30 जून 1974 को इंदिरा गांधी के सामने पहुंचेंगे और इंदिरा गांधी से अपना पक्ष रखते हुए बोलेंगे कि जिन आप राजनीतिज्ञों पर दांव खेल रही हैं सिक्किम में, वो राजनीतिज्ञ आपको धोखा दे देंगे। तो इंदिरा गांधी बोलेंगी हंसते हुए कि ये राजनीतिज्ञ जो जिन पर मैं दांव खेल रही हूँ ये चुने हुए राजनीतिज्ञ हैं, डेमोक्रेट मतलब लोकतांत्रिक रूप से चुने हुए राजनीतिज्ञ हैं। ये कहते हुए इंदिरा गांधी खड़ी होंगी, नमस्कार करेंगी हंसते हुए, मतलब सीधा जाने को कह देंगी कि चले जाइए। ये इंदिरा गांधी का टायरनी मैं आगे पहले के चैप्टर में भी आपको बता चुका हूँ, केशवानंद भारती केस जब मैंने पढ़ाया है वहाँ पर आप सुनेंगे कि इंदिरा गांधी कितना एक गूंगी गुड़िया से लेकर सफ़र हुआ है उनका आयरन लेडी तक का। तो ये सफ़र मैंने केशवानंद भारती केस में आपको बताया हुआ है, आप जाके सुन सकते हैं। उसी क्रम में आगे चलते हुए फाइनली पैंतीसवें संविधान संशोधन के द्वारा, जो कि 1974 में ही होगा, इस पैंतीसवें संविधान संशोधन के द्वारा एसोसिएट स्टेट का दर्जा दे दिया जाएगा सिक्किम को, पूर्ण राज्य का दर्जा नहीं दिया जाएगा, एसोसिएट स्टेट का दर्जा दे दिया जाएगा। और इस प्रकार संविधान में आर्टिकल टू ए ऐड कर दिया जाएगा। लेकिन छत्तीसवें संविधान संशोधन के द्वारा सिक्किम को पूर्ण दर्जा भारत का, भारत, भारत में पूर्ण राज्य का दर्जा प्राप्त हो जाएगा और इस प्रकार सिक्किम भारत का बाईसवां राज्य बन जाएगा।
ठीक है, ध्यान दीजिएगा 23 अप्रैल 1975 को लोकसभा में ये बिल पेश किया गया और इसके बाद 26 अप्रैल 1975 को ये राज्यसभा में पास हो गया और फाइनली 15 मई 1975 को राष्ट्रपति फ़खरुद्दीन अली अहमद ने इस पर हस्ताक्षर कर दिए और छत्तीसवें संविधान संशोधन के द्वारा सिक्किम भारत का पूर्ण राज्य बन गया। ये पूछ लेता है क्वेश्चन कभी-कभी कि पैंतीसवें संविधान संशोधन के द्वारा एसोसिएट स्टेट बना और छत्तीसवें संविधान संशोधन के द्वारा फुल फ्लेज्ड स्टेट बन गया, ठीक है, पूर्ण राज्य बन गया। तो इसका अंतर समझिएगा, कई बार लिख देगा पैंतीसवें में लिख देता है कि by the thirty fifth constitutional amendment act Sikkim became the full fledged state of India. पैंतीसवें संविधान संशोधन के द्वारा सिक्किम भारत का पूर्ण राज्य बन गया, ये स्टेटमेंट गलत है। छत्तीसवें संविधान संशोधन के द्वारा ऐसा हुआ है, पैंतीसवें के द्वारा ऐसा नहीं हुआ। साथ में ये भी याद रखिएगा कि आर्टिकल 371 एफ ऐड कर दिया गया सिक्किम के लिए अनुच्छेद संविधान में, तो इसको भी ध्यान दीजिएगा। और ये भी याद रखिएगा कई जगह आपको 26 अप्रैल मिलेगा, कई जगह आपको 15 मई भी डेट मिल सकती है, तो ध्यान दीजिएगा। 23 अप्रैल को बिल लोकसभा में आया, 26 अप्रैल को बिल राज्यसभा से पास हुआ और 15 मई को फ़खरुद्दीन अली अहमद ने इस बिल पर साइन किए। हो सकता है ये भी पूछ ले आपसे कि छत्तीसवें संविधान संशोधन जिसके द्वारा सिक्किम पूर्ण राज्य बना, भारत का बाईसवां पूर्ण राज्य बन गया, इस संविधान संशोधन इस बिल पर किस राष्ट्रपति के हस्ताक्षर हुए थे, तो याद रखिएगा फ़खरुद्दीन अली अहमद, ठीक है। और मैंने बोला था आपसे, ये देखिए इसमें लिखा हुआ है सिक्किम को पैंतीसवें संविधान संशोधन से सहराज्य के रूप में भारत का भाग बनाया गया और छत्तीसवें संविधान के संशोधन को पूर्ण राज्य का दर्जा। तो सहराज्य और पूर्ण राज्य में अंतर समझिएगा, कौन सा संशोधन सहराज्य बनाता है और कौन सा संशोधन पूर्ण राज्य बनाता है। सिक्किम का मैंने बोला था कि आपको मैं बताऊंगा एक फोक डांस, तो ध्यान रखिएगा सिक्किमारी एक सिक्किम का फोक डांस है, इसके बारे में थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, सिक्किमारी, ठीक है। तो ये आज हमने सिक्किम के बारे में चर्चा कर ली है पूरी, सिक्किम पूरा कवर हो चुका है। फिर से मैं एक बार रिवाइज मार देता हूँ। मैंने नाकुला सेक्टर बताया उत्तरी सिक्किम में है, मैंने नाथुला दर्रा बताया पूर्वी सिक्किम में है, इसका मतलब नाथुला दर्रा कहाँ पर है, सिक्किम राज्य में है। इसके बाद मैंने आपको लेप्चा जातीय समूह के बारे में बताया, भूटिया जातीय समूह के बारे में बताया, नेपाली जातीय समूह के बारे में बताया। फिर मैंने आपको बताया कि यहाँ पर हिंदू धर्म, बौद्ध धर्म, ईसाई धर्म और मुस्लिम धर्म है। इसके साथ मैंने आपको इसकी भौगोलिक स्थिति दिखाई और भौगोलिक स्थिति मैंने आपको बताया कि ये नॉर्थ ईस्ट में तिब्बत से, इसके बाद साउथ ईस्ट में भूटान से, साउथ में पश्चिम बंगाल से और वेस्ट में ये नेपाल से घिरा हुआ है, ये मैं आपको बता चुका हूँ। साथ में मैंने आपको बताया कि किस प्रकार से 1890 में अंग्रेजों और चाइना के बीच कन्वेंशन साइन हुआ, जिसके द्वारा सिक्किम को प्रोटेक्टोरेट स्टेट का दर्जा दे दिया। प्रोटेक्टोरेट स्टेट का मतलब होता है प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराया, उसके बदले में सिक्किम राज्य के कुछ हिस्से पर कर लगाया और कर वसूली करी। उसी क्रम में 1950 में उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद जब भारत आज़ाद हुआ तो 1950 में भारत ने भी इसको प्रोटेक्टोरेट स्टेट का दर्जा दे दिया। लेकिन तीन चीज़ें अपने अंडर में रखी, क्या? कम्युनिकेशन, साथ में साथ मतलब मैंने आपको बताया ना कि तीन चीज़ें उसने अपने अंडर में रखी हैं।
कौन कौन सी फॉरेन अफेयर को अपने अंडर में रखा है, कम्युनिकेशन को अपने अंडर में रखा है। इसके साथ ही मैंने आपको ये भी बताया कि 1973, 8 मई 1973 को फाइनली एक समझौते पर हस्ताक्षर किए गए, जिसमें भारत, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, चोग्याल शासन शासक और साथ में लीडर ऑफ पॉलिटिकल पार्टीज ने साथ में हस्ताक्षर किए, जिसके द्वारा भारत ने सिक्किम में हेड ऑफ द एडमिनिस्ट्रेशन को वहाँ पर अपॉइंट कर दिया। उसी क्रम में फाइनली जाकर हमने देखा कि 1974 में पैंतीसवां संविधान संशोधन हुआ, बाहर सिक्किम को सह राज्य का दर्जा दिया गया और फाइनली 1975 में 15 मई 1975 को राष्ट्रपति ने इस इस बिल पर साइन कर दिया और ये कानून बन गया और सिक्किम भारत का पूर्ण राज्य बनकर तैयार हो गया। और अंत में मैंने बताया सिकमारी जो सिक्किम का फोक डांस है। तो इसी के साथ ये टॉपिक खत्म हुआ। जय हिंद, जय भारत।